हालो दोस्तों मेरा नाम में बिन है और आप लोग देख रहूं बिन है तो मैं आज आप लोगो बताने जा रहा हूं IDFC First Bank का New Fixed Approach Rate के बारे में for the month of September 2003 तो recently IDFC First Bank ने अपना New FD Rate जो है ओं इंट्ड्यूस किया है तो क्या है निया Fixed Approach Rate और क्या इंट्रेशनल करने प्रवेट कर रहा है IDFC First Bank अपनी कस्टमर को मैं आप लोगो फुल डेटल में बताने जा रहा हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो हम लोग आप लोग आप लोग आप लोग आप लोग आप लोग करना है और इधर आप लोग देख सकते हूं आप लोग 90% लोन ले सकते हूं ठीक है अपना FD एमाउंट के ओपर और आप लोग इंवेश्ट कर सकते हूं आप लोग को मंतली क्वाटरली और अनुल बेसेस पर IDFC बैंक जो है इंटरेस्ट पे करेगा ठीक है अगर आप लोग आप लोग करते हो तो और senior citizen के लिए कोई भी penalty rate applicable नहीं यहां पर आप लोग देख सकते हूं और 0.5% extra मिलेगा आप लोग को मिल जाएगा ठीक है और यहां पर आप लोग देख सकते हूं 10-year FD rate for non senior citizen जो की normal season है और FD rate for senior citizen ठीक है 7-14 days 3.50 और और senior citizen 4% और यह कंटिनू अटिल 29 तर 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 45 days 4% for normal citizen 4.50 4690 days 4.50 for normal citizen 5% 91-180 days 5% for normal citizen 5.50 181-1 year 6.50 for normal citizen और सब्सक्राइब यह कंटिनू है तिल 3 years तर ठीक है और 3 year 1 day जो है 3 year 1 day तु 5 यह सब्सक्राइब यह कंटिनूआ तिल 10 years तर और अभी है बताने जारूं टैक्स हाँ एप्टी दीपोजिट के बारे में जो की domestic deposit है जो की effective है from July 1st 2020 से जो की less than 2 CR के लिए अप्लिके बूल है जो है 7% आप लोगो मिल जाएगा और ध्यान रगने वाला बात है आप लोग maximum 1.5 लाग तक invest कर सकते हो और यह जो के लिए करना चाहते हो तो 181 days के वह आप लोगों कर सकते जो की 6150 और 7% आप लोगों मिल जाएगा ठीक है तो यह था आइड़ी से फर्स्ट वैंक का निव फिक्स्ट पूच्ट के बारे में for the month of September 2023 तो आगर आपके लिए वीडियो इस पूल आप लिएक से कॉमेंट और